तारवारतिक में समझा रहे हैं तश्खलूशन सर्णा दुतियध्या में जो है अब गरवज, शम्मूर्चन उबात तीन परिगार का जनम होता है उस बात को हैं समझा रहे हैं कैसे होता है निष्चे से निष्चे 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 वारा निष्चे संसार ना जो संसार जीव है सुवा अशुफल प्रदायक सुव अशुफल देने वाले तो आश्रो दो प्रिकार का स्वाश्रो और स्वाश्रो तो काई बांग मना कर्म योगा मनवचन काई की योग है इनकी निमिश्यात पति में परस्वन्दन साश्रो वही आश्रो है अब आश्रो होता है क्या है तो कर्मों काना होता है इसलिए यहां पर उन आगे कहे जाने वाले सुत्रों को भी इतमे ज्ञान है तो आपको समझने में देर नहीं लगती और जिनको प्रारम में तो उनको पहलो बो समझने पड़ेगा यह समझने पड़ेगा, समझने तब उसको समझ में आएगा ठीक है? तो संसारन सुभाशु करम फल प्रदायक, सुभ असुख करम फल को देने वाला कारमान अब देखो अभी यह समय सार और सिद्धान्त में इतनी भीद है भी यहां कह रहे हैं, शुभ सुभ खर फल को दे रहा है? करम सिद्धान्त कहेगा यहां प्रणमती साकरता यहां प्रणाम साकरता यहां प्रणती साकरिया ठीक है? तब विन्नम नबसताहा तब विन्नम नबसताहा अब एक कलस के दिया ओके रहाश्ष वही प्रणामे वही प्रणामिये वही प्रणतिये ठीक है? इसलिए करम, प्रणाम, प्रणामी नहीं है, वो भी अपने सुनेंगे तो यहाँ, अब आपका धाइत क्या है? ज्ञानी बनके अज्ञानी बनने वालों से रच्छा करना थी अपनी या तो कर्णानियों के ज्ञानि या अग्यानि द्रभेनों के ज्ञानि ज्ञानि ऐसी कहनी कम ये सामरत तुमां अंदर ये सीको हम क्या सुनते तुमसे कोई गाणा नहीं आप अखित주는 आपके सुरी मुख्षे तो यह निकलना ची जिए था क्या आप गाते तो गाते क्या आपकी मुख से निकलता जिनम तदिय हम थाइधा वो भी अच्छा रहा सब हस रहे थे, ताली हो जा रहे थे लेकिन सुनो ये मालूँ ये मातमालोग क्यों हस रहे थे इसलिये नियां थे तुम बहुत अच्छा कि बुढ़ा रहे इसलिये हस रहे थे बुले निसंग साखर आप क्या बोलते पिर इसको लेकर के आपका व्याख्यान तलता आनन्दात दयादम त्याग समाधिनिस्टम दयादम त्याग समाधिनिस्टम निया प्रगांत दाजस्टम आपको तेर्थंकर वर्दमान प्रश्यम तेर्थंकर इसको देव प्रतम तेर्थंकर स्वनातन जिन्साष्ण इन महान विभूतियों के अरहत दर्शन के आपके यहाँ तेर्चित क्या है तो अरह चंदपुर में शुबर साज पूचन चंदपुर में दो बुद्ध विक्चु आए उन्होंने सिधा प्रस्म क्या क्या हम तेर्थंकर बर्दमान महाविर की बानी सुनना चाहते आपसे सुद्ध बानी सुनना चाहते उसका मतलब ये था उसको सोर सेनी प्राकृत की गाता सुनना थे ठीक तो अब ये है ऐसा आप प्रियोग करो ऊब π्रियोग करो करते रहो परें तू क्या करो नमक में आठा मत मिला ये आठे में नमक मिला ये तूद में बूरे में दूद मत मिला ये बूरे का बूरा खराब मत केजिए बूरे में दूद मत मिलाईए दूद में बूरा मिलाईए ठीक है? आईए तो यहां पर कह रहे हैं तो यहां कि इनकी बात हो मैं नहीं आना अरे एक ही बीचे तरात्मा बहुत है सुवासो फलपरदाग सारीर अनुग्रीत क्रिया विसेस है तो क्या किये? अनुग्रीत क्रिया विसेस वाले अवे कर्म क्या कर रहे है? अनुग्रीत क्या विसेस है? अब उपकार जो है ना निसंग सागर जी उपकार दोद्रशी से देखना थी है अब उपकार दो दुदिश्ट इसका देखना, अनुपकार भी उपकार है, अनुपकार भी उपकार है, उपकरत करें से उपकार, प्रभावत करें से उपकार, ठीक है ना, तो वहां तुमको लेके जाना है, सुक दिक जीवत मरणो ग्राश्चा, ये सुत दर, ठीक है ना, तो शुक देना, दुख देना, जीवन, मरन, ये भी पुद्गल करत उपकार है, तो यह हम क्यों उपकार कह रहे हैं, इसके निमिज से कार होता है, उपकार है, समें ना, इसलिए यहां पर क्या कह रहे हैं, ना, आपने किया जो कर्म हैं, उनेका अनुभन के लिए देख वो कितनी सुंदर भात कह रहे है जो पकड़ना जानता वोई पकड़ सकता नहीं नहीं अहां बहुत ठीक चल रहा है अब पूरो पाजित अनुभन जो भी गतियां है जो भी चनम है ये पूरो पाजित करम का अनुभन है अब अब ग्रह बिग्रे भोगत गुमनम तो अब ग्रह अपूरो मानभव बिग्रह और अब ग्रह बद दो गतिया सुविक्रत किया गया है याई मोला बति और बिडा मुले कि ठीक है तो गुमन दुएदी चिप्त देशांत रस्षए यह दो गतिया न, अब इघ्या को गड़ा, तो देशांतरक। गळुन के एक घ्रण के पराप्ति गळुटाई तो बना हर पृराने निपरत प्रवत्ति, तो किस्य होगी? तो सुनिए गवड़ समूछन गरवबादा जन्मा आप ऐसे आव में खुर्शी है कमसे कम तुने पकड़ा तो बड़ा आनन्दा है आपको आपने सूत तो पकड़ ली गई तत्ता सूत पड़ा रहे हैं ये तत्ता सूत रही है परंतू पड़ा रहे है राजवारतिक आप इतना और इसमन में रखिए राजवारतिक जो ग्रंथ है वो तत्ता सूत के श्रक टीका है ठीक है ये समय उप्रवत उपत्ती रचना नुरतियनी रचना द्रव रचना तो गर्वण, समूर्चन, गर्वण, उप्पाद तीन परकार का जनम होता है गर्वण, समूर्चन और उप्पाद अब समूर्चन किसे कहते हैं अब वो ज्यानी बनना तो परवासा जाद करो रटक्यान न करो किम नाम समूर्चनम तो समन्त तो मूर्चनम समूर्चनम चारों ओर से ग्रण कर लेना समन्त तेनी परीत परीत तेनी चारों चारों ओर से ग्रण कर लेना वो समूर्चन है अब का है कमराब बंद था मच्छर हो गए सब ग्रण कर ले उन्हें बरगणाओं को अभी आप सोच जाते हो किते कीडे मिलते हो रास्ते में और दो दिन तीन का पड़ा मल्क भरसाद का मोसम है क्यासी मोटी मोटी इलिया हो जाते हैं उसके अंदर तो ये और सभी अपने अपने अनुसा जी रहे हैं एक बिमान जैसे उतरता है तुम सोच जाओ जंगलों में कहीं तो अच्छा तुमें कुछ भी नहीं दिखे एक बार जंगल में गए धेल साले से जैसे कोई बिमान उतर रहे हो सीधे आए बस गुरवीला तो उन्हें इत्ती उनकी घ्रानदी कितनी तेज है उनकी घ्रानदी कितनी तेज है कि उनको मालूम चल जाते कि यहां पर आगिया सामान ठीक है सीधे उनका बिमान उतरता वह इनलेंड करते है वो तो तो एक दिन तो बहुत सर उतरे तो गया एक भाव से देखता है इनको देखो इनकी अध्धिन करो मैंने अध्धिन किया कभी समय पर उता है उनका अध्धिन क्या गया ठीक है और प्रेम भी होता पर असपर में कितना प्रेम होता उनको कि इतना ज्ञान आप यह पकड़ो आप सुनो बात अच्पचो संबूर्चन है चाय दंद्री है वो लोग परन्तु उनकी बुद्धी उनके पास बुद्धी उनके पास अब आए संग्याद बुद्धी उनके पास बिना बुद्धी कैसे नड़ने करेंगे मतिसृत ज्यान है आए यह उतरना उनको फिर अंदर जाकर गोली बनाना पिर जैसे एक गोली बनाता है, दूसरा सामने खड़ा हो जाता है, देखा आपने, वो उसको देता है, आँगे लोड़कता जाता है, पिर देता है, आँगे लोड़कता जाता है, आपने देख रहे हैं, पिर तुरंट सही हो करते हैं, एक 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 गोली बनाता है, वो परने ज जहां उनको रखना होगा, विवस्ता उनकी परिग्रे संग्या, आर संग्या जो भी है, तो वो अपने पास लेकर चले जाते हैं, बिलों के लेज़ाते हैं, उड़के ज़रूर आते हैं, पर उनके निश्यतिस्तान है, उड़के तुम भी, जहीं लोग उड़के तो आए, कित है, गेओ को जानना, और आप हमसे करें, ग्यान है तो गेओ तो बनेगा,